ओम नमः शिवाय। आप सभी को हरियाली अमावस्या की हार्दिक शुभकामनाएँ। इसको हम सोमवती अमावस्या के नाम से भी जानते हैं। तो आज मैं आपको हरियाली अमावस्या से संबंधित कुछ विशेष जानकारी प्रदान करने वाली हूँ। रोजाना की तरह आज भी आपको 17 जुलाई सोमवार का पंचांग दिया जाएगा और डेली राशिफल के दौरान आज मैं आपको बताऊंगी हरियाली अमावस्या पर किए जाने वाले कुछ विशेष उपायों के बारे में। और रोज की तरह आज भी आपसे एक प्रश्न पूछा जाएगा जिसका उत्तर आपको मुझे कमेंट में जाकर जरूर देना है। लकी विनर को मिलेगा पीडीएफ में अपनी कुंडली का विश्लेषण, पीडीएफ रिपोर्ट। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं हरियाली अमावस्या से। आज हरियाली अमावस्या का दिन है और ये दिन बड़े ही महत्व का होता है। इसे हम सोमवती अमावस्या के नाम से भी जानते हैं। सावन मास के कृष्ण पक्ष की पंद्रहवीं तिथि को सावन मास की अमावस्या होती है और सावन में पड़ने वाली इस अमावस्या को हम हरियाली अमावस्या के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इस दौरान पृथ्वी पर चारों तरफ हरियाली का वातावरण होता है, हरियाली का माहौल होता है, इसीलिए हरियाली अमावस्या का अपना विशेष महत्व है। साथ ही इस दिन महादेव की पूजा का भी विशेष महत्व रहता है। हरियाली अमावस्या पर खास तौर पर शिव और पार्वती का पूजन करने से उनकी कृपा सदैव हम पर बनी रहती है। प्रसन्न होकर वे अपने भक्तों की हर मनोकामना को शीघ्र पूर्ण करते हैं। कुंवारी लड़कियां मन चाहे वर के लिए इस दिन हरियाली अमावस्या का व्रत करती है और साथ ही विधि विधान से भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा आराधना करती है। इसके अलावा सुहागन स्त्रियां अपने अखंड सौभाग्य की प्राप्ति के लिए उनकी पूजा आराधना करती है। जिन लोगों की कुंडली में काल सर्प और पितृ दोष या फिर शनि का प्रकोप है तो वे हरियाली अमावस्या के दिन शिवलिंग पर जलाभिषेक और पंचामृत या रुद्राभिषेक करें तो उन्हें विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। इस दिन शाम के समय नदी के किनारे या मंदिर में दीप दान करने का भी अपना विशेष महत्व रहता है। श्रावण मास की अमावस्या को पितृ श्राद्ध दान और वृक्षारोपण आदि शुभ कार्य करने से हमें शुभ फलों की प्राप्ति होती है, पुण्य फलों की प्राप्ति होती है। साथ ही हमारे संस्थान में भी इस बार हरियाली अमावस्या पर आपकी सुविधा के लिए काल सर्प और पितृ दोष पूजा रखी गई है। यदि आपके कुंडली में इस प्रकार के कोई दोष है तो आप इस दिन इस पूजा से जुड़कर इस पूजा का कई गुना अधिक लाभ प्राप्त कर सकते हैं। सावन के सोमवार की पूजा तो हमारे संस्थान में चली रही है। पूरे सावन में आपके नाम से हम आपके ही कस्टमाइज पूजा भगवान भोले शंकर के लिए करवाएंगे। तो यदि आप इन पूजाओं से जुड़ना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर संपर्क करके आज ही अपनी पूजा बुक करवा सकते हैं।
बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं आज का यानी 17 जुलाई सोमवार का पंचांग। श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि आज है, जो कि अर्धरात्रि बारह बजकर एक मिनट तक रहेगी। उसके बाद में प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। पुनर्वसु नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि पूरे दिन और रात्रि में रहने वाला है। उसके बाद पुष्य नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज रात्रि दस बजकर तीस मिनट पर मिथुन से कर्क राशि में प्रवेश करेंगे। धूम्र योग आज के दिन बन रहा है, शुभ समय जिसे हम गुली काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर एक बज के तीस मिनट से तीन बजे तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय सुबह सात बज के तीस मिनट से नौ बजे तक रहेगा। दिशाशूल आज पूर्व दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो दूध पीकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। आप सभी हरियाली अमावस्या पर दान पुण्य जरूर करें और आज के दिन एक पेड़ जरूर लगाएं। इससे भी आपके पितरेश्वरों को शांति होगी। और हरियाली अमावस्या का मतलब चारों तरफ हरियाली बिखेरने से होता है, इसीलिए एक पौधा अपने घर में जरूर लगाएं और उसके वृक्षारोपण देखभाल की पूरी पूरी जिम्मेदारी आपको लेनी चाहिए। चलिए बढ़ते हैं आगे। आज सूर्य का राशि परिवर्तन भी होने जा रहा है। सूर्य अब तक अपनी सम राशि मिथुन में विराजमान थे और आज के दिन यानी 17 जुलाई को वे अपनी अति मित्र राशि कर्क में प्रवेश कर जाएंगे। तो इस सूर्य के राशि परिवर्तन का और चंद्रमा की पोजीशन का क्या इफेक्ट आज आपको अपने दिन पर देखने को मिलेगा, तो उसके बारे में जान लेते हैं। तो शुरुआत करते हैं आज के दैनिक राशिफल की। दैनिक राशिफल के दौरान आज मैं आपको बताने वाली हूँ हरियाली अमावस्या से संबंधित कुछ विशेष उपायों के बारे में, तो मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। रोजाना की तरह आज भी आपसे एक प्रश्न पूछा जाएगा जिसका उत्तर आपको मुझे कमेंट में जाकर जरूर देना है। लकी विनर को मिलेगा पीडीएफ में फ्री कुंडली विश्लेषण।